हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे टच में रहो का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है। टच में रहो, इसका इंग्लिश मीनिंग है स्टे इन टच। उदाहरण से समझते हैं इसे। उदाहरण, तुम टच में रहो। यहाँ टच में रहो का English meaning stay in touch है। Example, you stay in touch. एक और उदाहरण से समझते हैं इसे। उदाहरण, उसने कहा टच में रहो। यहाँ टच में रहो का English meaning stay in touch है। Example, he said stay in touch. इसी के साथ आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।